नमस्कार, एक बड़ी खुशखबरी के साथ आपके बीच में एक संदेश पहुंचाना चाहता हूँ। साथियों, हम सबकी संघर्ष की जीत हुई और जो मुहिम थी कि सरकार और बेसिक शिक्षा विभाग सत्ताईस हजार विद्यालयों को बंद करने पर कार्य कर रही थी, जिसको लेकर हम सबने ध्यान रखा और उस मुद्दे पे हम सबने काम किया और उसका ये फल रहा कि प्रदेश की सरकार और बेसिक शिक्षा परिषद या बेसिक शिक्षा विभाग ने अपना ट्विटर पे ट्वीट करके बयान दे करके पल्ला झाड़ लिया कि ये जो सत्ताईस हजार विद्यालयों को बंद करने का कार्य है वो एक भ्रामक है। तो साथियों, ये कोई भ्रामक की खबर नहीं थी, ये वास्तविकता सच्चाई थी। बेसिक विभाग इस पर काम कर रहा था और बेसिक विभाग इस पर काम कर रहा था, जैसे कि उन्होंने बीएसए को लेटर भी जारी कर दिया था, उन्होंने आंकड़ों को भी बारे में पूछा था और उन्होंने इस मामले पर कार्य भी किया था। जैसे ही सत्ताईस हजार विद्यालयों को चिन्हित किया गया और चिन्हित होने के बाद तुगलकी फरमान आया कि अब प्रदेश में सत्ताईस हजार विद्यालयों को बंद किया जाएगा। लेकिन जैसे ही साथियों उन्होंने अपने तुगलकी फरमान को उन्होंने जारी किया, वैसे ही हम ध्यान बनाए हुए रखे थे, अपने पूरे साथियों के साथ इस मुद्दे पर काम करना शुरू कर दिए। सर्वप्रथम हमने सारी विपक्षी पार्टियों के नेताओं को, प्रमुख नेताओं को लेटर लिखा, पत्र लिखा और उन्हें ईमेल किया और ईमेल करके उनसे निवेदन किया कि इस मुद्दे पे हस्तक्षेप करें। और साथ ही साथ हमने माननीय मुख्यमंत्री जी को भी केंद्रीय शिक्षा मंत्री के जो आंकड़ा था एक लाख बयालीस हजार, उस डाटा को भी हमने पत्र लिख करके माननीय मुख्यमंत्री जी को भेजा, जो आज आपने प्रमुख अखबारों में आपने पढ़ा होगा और आपने देखा होगा, या आपको कहीं ना कहीं आप किसी अखबारों में आपने जरूर उस पेपर कटिंग को देखा होगा जो हमने हमने आज सारे पेपरों में अखबारी प्रकाशित हुई है। फिलहाल मैं इस वीडियो में भी उस सारी प्रेस विज्ञप्ति या जो पेपर की कटिंग है इसमें सम्मिलित करवा दूँ। साथियों, आपने देखा कि हमने पूरी, हम और हमारे सभी साथियों ने सर्वप्रथम सारी विपक्षी पार्टियों को इस मुद्दे पर बोलने के लिए कहा, फिर उसके बाद सारी मीडिया अखबारों को हमने प्रेस विज्ञप्ति दी और आज वही सुर्खियों में छाया रहा। सारी विपक्षी पार्टियों ने इस मुद्दे पर बोला। जिस प्रकार से सर्वप्रथम भाजपा की सुप्रीमो पूर्व मुख्यमंत्री मायावती जी ने इस मामले में सबसे पहले हस्तक्षेप किया और सरकार की जमकर आलोचना की। उसी शिक्षक संगठन ने इस मुद्दे पर कॉल किया। सभी शिक्षक संगठन के जितने प्रमुख नेता थे उन्होंने बाकायदा ट्विटर पे और मौखिक बयान दर्ज किया और इस पे जमकर आलोचना किया और साथ ही साथ सारे शिक्षक संगठनों ने इस पे आपत्ति जाहिर की। जहां पर राजनेताओं और शिक्षक संगठनों के विरोध से मीडिया में काफी आलोचनाओं की वजह से आपने देखा होगा कि आज तुगलकी फरमान वापस ले लिया गया है और जिसकी सफाई डीजी महोदया ने ट्वीट करके जानकारी दी है। उन्होंने बोला कि ये जो खबरें प्रकाशित हुई हैं, जो ये सत्ताईस हजार विद्यालयों को बंद करने पर कार्य किया कहा जा रहा है, ये एक भ्रामक खबरें हैं। फिलहाल साथियों, ये कोई भ्रामक खबरें नहीं थी, जो कि आप सब जानते हैं। इस पे सरकार काम करने वाली थी, इसमें शिक्षा मंत्री जी काम करने वाले थे, इस पे बेसिक विभाग काम करने वाले थे, लेकिन उनको ये नहीं पता था कि अगर हम सब कितने कितने नई प्राथमिक कितने कितने पचास विद्यार्थियों से कम बच्चे कितने विद्यालयों में हैं और उनका आंकड़ा डाटा भेजा जाए, फिर उसके बंद करने या समायोजित पे काम करते हैं। तो साथियों, फ़िलहाल सबसे बड़ी चीज़ ये थी कि सरकार में हमने एक बार बेसिक शिक्षा विभाग में या तो आउटसोर्सिंग संविदाकरण पे हमने एक जीत मिली और या दूसरी जीत आज मिली कि सत्ताईस हज़ार जो प्राथमिक विद्यालय बंद होने वाले थे, उस पे कहीं ना कहीं सरकार ने अपना बयान, अपना तुगलकी फरमान वापस ले लिया है। अब हम सबके लिए नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का एक रास्ता खुल चुका है। कहीं ना कहीं हम सब अब आगामी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए तैयारी करते हुए, संघर्ष करते हुए दिखेंगे। और साथ ही साथ साथियों नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती और रोज़गार मुद्दों को लेकर हम सब दिल्ली में एक सम्मेलन कर रहे हैं, एक संवाद कर रहे हैं, एक बैठक कर रहे हैं, ताकि इससे प्रदेश सरकार को एकजुटता के साथ, एक बड़े मंच से, एक बड़ी ताकत के साथ हम अपनी बात सरकार में पहुँचा सकें। जिस तरीके से सरकार हमारी बात मांग उनके तक पहुँच रही है, लेकिन तब भी हमारी मांग को अनसुना किया जा रहा है। उसी प्रकार जैसे आज हम सबने काम किया और जैसे कि आज हमने मुख्यमंत्री जी को पत्र दिया जो काफ़ी सुर्खियों में बना रहा और जो आज हमने विपक्षी पार्टियों को ये सत्ताईस हज़ार विद्यालयों को बंद करने पर हमने दो तीन दिन से काम कर रहे थे, वो भी काफ़ी सुर्खियों में बना रहा, जिससे सारी विपक्षी पार्टियाँ एकजुट होकर के इस मुद्दे पर बोली और सपोर्ट की। फ़िलहाल उनके लिए जितने भी विपक्षी पार्टियाँ हैं, उनको मैं ताहे दिल से आभार और धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ कि वो इस मुद्दे पर हम सबका साथ दिया। लेकिन साथियों और विपक्षी पार्टियों में ये भी उम्मीद करता हूँ कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए भी हम सबका सपोर्ट करें। साथियों, फ़िलहाल जो आज दिन भर की चर्चा का विषय था वो जानकारी आपके बीच में मैं साझा कर रहा हूँ। बाकी जो भी जानकारी होगी आपको जल्द बताया जाएगा। धन्यवाद।